Prevention is better than cure, इलाज से परहेज अच्छा, ये परसोख्रा या प्रोवर्ब जीवन में चमतकार कर सकता है, आए इसको समझते हैं और मैं simple तीन example के द्वारा इस प्रोवर्ब को समझाऊंगा और इससे जीवन में बहुत बड़ा चमतकार हो सकता है नमबर वन, medical profession में अगर आप देखेंगे, कि जब हम बहुत सारी बीमारियों को ठीक करते हैं, तो हमें लगता है कि येस, medical profession अच्छा काम कर रहा है लेकिन उसका extreme, जो सबसे उपर वाला स्तर है, वो तब है कि जब आप prevent करें, preventive action लें, बीमार होने ही नहीं दें, rather than आप corrective measures करते हैं होने के बाद जो damage control है, उसको हम correction करते हैं, corrective measure करते हैं, तो सबसे उत्तम जो level है medical का, वो ये है कि आप इस तरह के actions ले, कि लोग pandemic से बचे, वो बीमारियां ही नहीं आए number two, एक example हमने करोना का देखा, करोना में जब हम भीड देखते हैं, तो उस भीड को control करना ही वो preventive measure है, जहां हम उसके after effect से, उस spread से बच सकते हैं तो वहां पर हमें सबसे strict actions की जरूरत है, चाए वो police के द्वारा हो, चाए administration के द्वारा हो, या कोई भी हम major ले, लेकिन जहां पर भीड है, जहां पर social distancing संभव नहीं है, उसको push करना preventive measures है, पिछले दिनों में इसकी भारी कमी देखी गई है, और उसका कारण है कि बहुत ब selective measures ऐसे समझे कि आप पानी को रोक सकते हैं, लेकिन एक बार वो बिखर गया, तो फिर तो वो tsunami अपना असर करने के बाद ही शान्त होती है, और वैसा ही हमने pandemic में देखा, तीसरा example लूँगा मैं, health के लिए, success के लिए, health में आप preventive measures ले सकते हैं, सुबह अपना morning walk करें, meditation करे अपने को आप एक गोल बनाएं, success के लिए fail होने का वेट ना करें, उससे पहले ही आप planning करें, कोई purpose ढूड़ें, गोल बनाएं, daily गोल बनाएं, weekly गोल बनाएं, fortnight गोल बनाएं, monthly गोल बनाएं, quarterly गोल बनाएं, yearly गोल अचीव करें इसी तरह, तो ये वो preventive measures है, preventive measures को और मै कोई चीज घटित हो जाती है, उसको रोकना correction कहलाता है, और वो क्यों गिरी, कैसे गिरी, वो corrective measures हैं की आगे नहीं हो, लेकिन वो हो ही नहीं, वो problem ही नहीं हो, चाए वो स्वास्त किये है, चाए वो finances किये, चाए relationships किये है, चाए वो कोई भी success का matter है, या health issues है, वो हो ही नही होने देने से पहले ही उसके preventive, उसके measures लेना, उन actions को लेना, उनको हम कहते हैं, prevention, preventive measures, इसलिए बहुत खूब किसी ने कहा है, prevention is better than cure, इवन आप Corona का example ले, तो cure होने के बाद भी बहुत बड़ा एक खत्रा है, कि after effects कैसी होंगे, तो दोस्तो, prevention is better than cure, इस proverb को life के आप हर field में apply कीजिए, life will change and never be same again, अगर आपने अभी तक मेरा channel subscribe ने किया है, तो मेरे new videos का notifications के लिए subscribe कर दें और bell icon दवा दें, so that आपको सबसे पहले पता चले, मेरे नई videos के बारे में धन्यवाद